पहचान पत्र के बिना भी मिलेगा दस हजार का कर्ज आधिकारिक बयान के अनुसार केंद्री आवास एवं शहरी कारे मंत्रा लेके सचेव दुर्गा शंकर मिश्र ने इस सुविधा की शुरुवात की है आपको बता दे कि सड़क किनारे ठेले पर दुकान लगाने वालों के लिए प्रधान मंत्री सुवनीदी योजना शुरू की गई है इसके तहट ठेले खोमचे वाले दस हजार उपए तक का लोन ले सकते हैं इस कर्ज को एक साल में मासिक किष्ट में लोटाना होगा मिशना ने कहा कि योजना के तहट लो आर्ट प्राप्त करने के बाद ठेले वाले दुकानदार कर्ज के लिए आवेदन दे सकते हैं मंत्राले के अनुसार अंशनसा पत्र ये मॉड्यूल उन स्ट्रीट वेंडर्स को सुविधा देने के लिए तयार किया गया है जिनके पास पहचान पत्र, आईडी या विक्रय प्रमान पत्र यानि सी ओ भी नहीं है और उनका नाम इस योजना के तहट लाब उठाने के लिए सर्वेक्षन सूची में भी शामल नहीं है परोना काल में के दे सरकार ने अलगले तरह की स्कीम्स को लाँच किया है इनमें अधिकतर स्कीम्स के तहट लोगों को लोन दिये जा रहे हैं करीब 58 फीसदी लोग सरकारी स्कीम्स के तहट लोन लेकर आर्थिक स्थिती को सुधारने के लिए तयार है दरसल लोगों की आर्थिक संकट से निपटने की योजनाओं को लेकर आज तक ने करवी Insights Limited के साथ मिलकर एक सर्वे किया Mood of the Nation के नाम से किये गए इस सर्वे में पता चलता है कि 58 फीसदी लोग सरकारी स्कीम के तहत लोन लेकर आर्थिक सेहत मजबूत करना जाहेंगे वहीं 34 फीसदी लोगों ने नहीं में जवाब दिया जबकि 8 फीसदी लोगों ने किसी तरह के जवाब से इंकार किया एक अन्य सवाल में ये पूछा गया कि क्या सरकार की पॉलिसी सिर्फ बड़े कारोबारी के लिए है और छोटे कारोबारियों को नजर अंदास किया जाता है इस सवाल के जवाब में 33 फीसदी लोगों ने माना कि सरकार की पॉलिसी सर्फ बड़े कारोबारी जगत के लिए है हाला कि 45 फीसदी लोगों का कहना है कि सरकार बड़े और छोटे दोनों कारोबार का खयाल रखती है सिर्फ साथ फीसदी लोगों का कहना है कि सरकार की पॉलिसी छोटे कारोबार के लिए फायदे मन्द है जबकि छे फीसदी लोगों ने किसी भी तरह के जवाब देने से इंकार किया देशका विदेशी मुद्राबंडार ग्यारा दश्मलव नो अरब डॉलर बढ़ कर 534.5 अरब डॉलर की सर्वर उंचाई पर पहुंचा भारती रिजर्व बैंक के ताजा आंकडों में शुक्रवार को ये जानकारी दी गई, गुरुवार को मौद्रिक निती के घोशना करते हुए भारती रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्ति कांत दास ने कहा कि 534.6 अरब डॉलर का विदेशी मुद्राबंडार 13.4 माह के आयात के बराबर है, उन्होंने कहा कि वितवर्ष 2020-2021 में अभी तक यानी 31 जुलाई तक मुद्राबंडार में 56.8 अरब डॉलर की वरिद्धी हुई है, 24 जुलाई को समाप्त सब्ताह में विदेशी मुद्राबंडार 4.993 अरब डॉलर बढ़कर 522.630 अरब डॉलर हो गया था, ओकी क्रेडिट भरोसा व्यापार का